पर बड़ी खबर सामने आ रही है अतीक सुपुर्दे खाक हो चुका है अतीक और अश्रफ का कसारी मसारी के जंगलों में शर्फ दफन कर दिया गया है अतीक अश्रफ को दफनाने की प्रक्रिया खत्म हो चुकी है अतीक सुपुर्दे काक हुआ अतीक के जनाजे में शामिल हुए है उसके दोनों बेटे बड़ी खबर है हम तस्वीरों के साथ आपको दिखा रहे हैं अतीक अश्रफ को दफनाने की प्रक्रिया खत्म हो चुकी है अतीक के दोनों बेटे जनाजे में शामिल हुए अतीक के जन आज़े में शामिल हुए हैं दोनों बेटे अतीक सुपुर्दे खाक हो चुका है अतीक सुपुर्दे खाक हुआ तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं आमिर हमारे साथ ग्राउज जीरो से जुड़े हुए हैं आमिर क्या कुछ अपडेट जी पूज़े बता दें जहां अतीक के दोनों बेटे आज़म और आबान को लाया किया है अज़रफ की ही अज़रफ की बड़ी बेटी भी है यहां पर मौजूद और चर्चा ये भी है कि साइस्था परवीज भी यहां अबरस्तान में मौजूद है और सबसे बड़ी बात बत कि यहां पर पुलिस की फिर्जा वैन आके खड़ी है और कुछ पहिला है पुलिस भी यहां पर लगाई गई है ऐसा तूत्रों के हवाले से आ रहा है ख़बर के यहां पर साइस्था परवीन कबरस्तान से चायद मिट्टी दे के निकले और स्प्रेंडर करें जिसके बाद उनको महिला पुलिस सेट्रेटी मिले मगर जल्ता टी इसकी फुस्टी नहीं कर सकता है क्योंकि जब साथ हम अपनी आखों से शारी चीज़े नहीं देखने है यहां पर ग्राउंड पर तो इसकी फुस्टी नहीं कर सकते हैं मगर सूत्रों के हमाले से ख़बर आ रही है इस सियाद मैं ये भी समझना चाहूंगी कि क्या परिवार की और भी महिलाएं यहां पर नजर आ रही हैं जी हां आपको बता दें बहुत सी महिलाएं यहां पर आई थी जिसके बाद कुछ मेडिया ने उनको खेर लिया था और जिसके बाद उन्होंने अपना मुझ खुद खोल कि दिखाया कि हम साइस्ता परवीन नहीं हैं हम उनके रिष्टेदार हैं और उनके करीवी हैं तो ऐसी बात सामने आई थी बिल्कुल बहुत शुक्रिया आमेर हमाई साथ जुनने के लिए हम जानकारी साजा करने के लिए तो एक्स्क्लूजिव तस्वीरे देखे पूरे प